अस्सलाम वालेकुम जी। सो हम लोग नेक्स्ट स्टेप की तरफ मूव करते हैं। अ, तो यहाँ पे हम लोग स्टार्ट करेंगे mind mapping अपने logo design के लिए। So mind mapping is very important. Mind mapping क्या चीज़ है? अ, असल में जब भी हम logo design करने जाएंगे, कोई स्केच करने जाएंगे, तो अपने logo design में क्या सिंबल प्रेजेंट करना है, क्या मैसेज डिस्प्ले करना है, क्या फीलिंग्स लेके आनी है, सो ये सारा कुछ डिसाइड हम करेंगे mind mapping के बाद, ठीक है। तो हम लोग जो भी स्केचिंग करेंगे वो बेस्ड होगी mind mapping के ऊपर। तो mind mapping के लिए हमारे पास दो मेथड्स हैं। आप लोग सिंपल अपने वाइट, अ, कोई भी पेपर आपके घर में अवेलेबल हो, आप उसको यूज़ कर सकते हैं और उसके ऊपर mind mapping कर सकते हैं। So what is mind mapping? जैसा कि हमारे पास एक कंपनी है, अ, जिसका हम logo design करने जा रहे हैं, that is वीरू, ठीक है। अ, तो इसको आप सेंटर में राइट कर लें। इसके बाद आपके जहन में इससे रिलेटेड क्या-क्या वर्ड्स आते हैं आप उसको मेंशन करते जाएं। फॉर एग्जांपल वाटर, ठीक है, नेचर, हेल्दी, ठीक है। और इसके अलावा जी हमारे जहन में और इसमें क्या आता है, फॉर एग्जांपल बीच, और हमारे जहन में जी कोई सी, रिवर, जैसे हमारे जहन में कोई प्रीमियम, राइट। तो जो भी हमने डाटा कलेक्ट किया था क्लाइंट से, उसकी बेसिस पे हम हमारे जहन में कुछ वर्ड्स आ रहे हैं और उसको हम लोग राइट करते जा रहे हैं। अ, जैसा कि हमारे पास है कि इसका इनिशियल लेटर आ जाए वी, और इसके बाद हम आगे वाटर से मज़ीद वर्ड्स निकालते हैं, जैसा कि वाटर ब्लू होता है, वाटर क्लीन होता है, वाटर फ्लो करता है, ठीक है। आपने वर्ड्स राइट करते जाने हैं। तो नेचर में हमारे पास क्या आ जाता है, नेचर में हमारे पास लीफ आ जाता है, नेचर में हमारे पास ग्रीन आ जाता है, और आपके जहन में जो भी वर्ड्स आते हैं, फॉर एग्जांपल हमारे जहन में आता है जी रनिंग, और रनिंग के बाद डिहाइड्रेशन या और भी इस तरह के वर्ड्स आ सकते हैं। So dehydration is not relevant to this company. इसके बाद वाटर में हमारे पास एक और आ सकता है, फॉर एग्जांपल ड्रॉप्स, ठीक है। ड्रॉप्स में मज़ीद आपके जहन में और वर्ड्स आ सकते हैं। सो बीच में हमारे जहन में आ सकता है जी सैंड, और हमारे जहन में ग्रेन्स आ सकते हैं, ठीक है, सैंड के जो ग्रेन्स होते हैं। अ, इसके अलावा हमारे पास अगर हम यहाँ पे देखें तो इसमें भी हमारे पास फ्लो आ जाता है, और नैरो का वर्ड आपके जहन में आ सकता है, नैरो स्ट्रीम्स होती हैं, ठीक है। अ, प्रीमियम में आपके जहन में गोल्ड आ जाता है, अ, प्रीमियम के हवाले से आपके जहन में क्राउन आ सकता है, राइट। अ, इसके अलावा वी से क्या शुरू होता है, सो फॉर एग्जांपल वर्ड स्टाइल का वर्ड आपके जहन में आ जाता है। वर्ड स्टाइल से हम लोग जाते हैं जी रिसोर्सफुल, और इसके बाद पॉसिबिलिटी है कि we can end up with minerals. तो आपके जहन में बहुत सारे वर्ड्स आते हैं। सो ये हमारे पास एक mind mapping है। इसमें से हम कुछ वर्ड्स को चूज़ करेंगे। फॉर एग्जांपल हम ड्रॉप्स को चूज़ कर लेते हैं, यहाँ पे कलर चेंज करते हैं इसका, उसके बाद अपने वर्ड्स को चूज़ करते हैं। ठीक है, जैसा कि ड्रॉप्स है, ब्लू है, फ्लो है, लीफ हमारे पास है, और आप वर्ड्स देख सकते हैं, क्राउन का वर्ड है, मिनरल्स का वर्ड है, इसके अलावा और आप देख सकते हैं कि ऐसे कौन से वर्ड्स हैं जो कि आप अपने logo design स्केचिंग प्रोसेस में यूज़ करेंगे, एक्सपेरिमेंट करेंगे। तो mind mapping का फ़ायदा ये है कि you come up with a lot of words जो कि आप यूज़ कर सकते हैं स्केचिंग के अंदर, और उसमें से आप चंद एक यूज़ करेंगे और उसके साथ एक्सपेरिमेंट करेंगे। ठीक है, तो ये mind mapping आप फ़ोटोशॉप में कर सकते हैं, जैसे कि मैं आपके सामने कर रहा हूँ। आप इसको अपने किसी भी पेपर के ऊपर कर सकते हैं पेंसिल से। और इसके अलावा I have I have a very good recommendation. आप विम्सिकल एक वेबसाइट है, यहाँ पे इनके टूल्स को यूज़ कर सकते हैं, और यहाँ पे एक mind mapping का टूल है। आप इस mind mapping के टूल को यूज़ कर सकते हैं और अपने वर्ड्स जनरेट कर सकते हैं। जैसा कि हमारे पास वर्ड है वीरू, तो यहाँ पे हमने जो वर्ड जनरेट किए थे दैट इज़ वाटर, और वाटर के साथ हमने नेचुरल को एक्सप्लोर किया था और हेल्दी या हेल्थ को एक्सप्लोर किया था। ठीक है, इसके अलावा और हमारे पास क्या वर्ड्स निकले थे जी, वी करेक्टर से हमने कुछ वर्ड्स बनाए थे, बीच हम एक वर्ड लेकर आए थे, सी या रिवर हमने एक वर्ड जनरेट किया था, और इसके अलावा प्रीमियम हमने एक वर्ड जनरेट किया था। ठीक है जी, सो यहाँ पे अगर हम वाटर को देखें तो वाटर से हम लोगों ने ब्लू जनरेट किया, वाटर से वाटर इज़ क्लियर, जो आपके जहन में वाटर से रिलेटेड रिलेटेड वर्ड आते हैं वो आप यहाँ पे लिखते जाएं। Water is clear, water flow करता है, ड्रॉप्स होते हैं वाटर के, तो अब ये वाटर से रिलेट करती हैं। इसके बाद नेचर से क्या रिलेट करती हैं, नेचर से रिलेटेड आपके जहन में क्या वर्ड आते हैं नेचुरल से। सो हमारे पास लीफ आता है, हमारे पास ग्रीन का वर्ड आता है। ठीक है, सो हेल्थ में हमारे पास क्या आता है, हेल्थ में for example we have exercise, health में वी हैव हेल्दी माइंड। ठीक है, हेल्दी माइंड होगा तो we will care for others.
We will love each other, और लव में हमारे पास हार्ट का सिंबल आ सकता है, ठीक है जी। इसके बाद अगर हम प्रीमियम की तरफ जाएं तो यहाँ पे हमने गोल्ड सेलेक्ट किया था, क्राउन का वर्ड हमारे पास आ सकता है, और आपके जहन में जो भी प्रीमियम से रिलेटेड वर्ड्स आते हैं। अगर हम सी रिवर को देखें तो यहाँ पे हमारे पास नैरो स्ट्रीम्स ये जहन में आ रहा था, ठीक है। इसके बाद बीच में ब्राउन और सैंड। इसके अलावा अगर हम वी को देखें तो वर्सटाइल, वर्सटाइल के बाद अगर देखें तो फ्लेक्सिबल में भी वीरो में हमारे पास एक और भी आ सकता है, जैसे कि minerals, vitamins. So for example ये हमने कुछ mind map क्रिएट किया। इस mind map का फ़ायदा ये है कि आप बड़ी आसानी से इसमें मज़ीद वर्ड ऐड कर सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं और ये ख़ुद ब खुद उसको अरेंज करता जाएगा। अगर हम फ़ोटोशॉप में कर रहे हैं तो यहाँ पे अगर सपोज़ आप कोई वर्ड डिलीट करना चाहते हैं, उसको रिमूव करके उसके साथ किसी और को रिप्लेस करना चाहते हैं, तो आप यहाँ पे कटिंग करेंगे और उसके बाद उसको रिप्लेस करेंगे किसी और वर्ड के साथ। तो अगर आप विम्सिकल टूल यूज़ करते हैं, इट्स फ्री। और फॉर एग्ज़ाम्पल अब आप इस इमेज को यूज़ करना चाहते हैं तो आप ये ऊपर शेयर एक्सपोर्ट प्रिंट वाले ऑप्शन में जाएं, यहाँ से जाके कॉपी इमेज करें, टू एक्स पे क्लिक करें, सिंपल इस पर राइट क्लिक करें इमेज के ऊपर, कॉपी इमेज करके इसको आप कहीं भी पेस्ट कर सकते हैं और ये पूरी इमेज आपके mind map के साथ वो पेस्ट कर देगा। So it's free to export the image. इसके अलावा आप इसमें चार आर्ट बोर्ड्स बना सकते हैं, तो आप एक ही mind mapping के आर्ट बोर्ड को यूज़ करके इसमें मल्टीपल logos के लिए, मल्टीपल कंपनीज़ के लिए mind mapping कर सकते हैं। सो इट्स वेरी यूज़फुल. तो यहाँ पे हम कुछ वर्ड्स को रिकग्नाइज़ कर लेते हैं जो कि हम लोग अपने स्केचिंग में यूज़ करेंगे, जैसा कि ड्रॉप है, ठीक है, इसकी हम लाइन चेंज कर लेते हैं, सिर्फ डॉटेड लाइन कर लेते हैं। ड्रॉप्स को हम यूज़ करेंगे, ब्लू कलर को फोकस करेंगे जब हम कलर्स वाली साइड पे जाएंगे, लीफ को फोकस करेंगे स्केचिंग के दौरान, ठीक है। इसके अलावा जो हार्ट का सिंबल है इसको हम लोग कर सकते हैं। अब ये भी देखना है कि ये सारी चीज़ें रिलेट करती हों इस कंपनी के साथ भी। आ, इसके अलावा जी इस क्राउन को देखा जा सकता है, ठीक है, गोल्ड कलर को देखा जा सकता है, इट्स अ प्रीमियम ब्रांड। इसके अलावा जी और आप देख सकते हैं कि और ऐसा कौन सा वर्ड है जो कि यूज़ किया जा सकता है। So we have chosen one two three four five and six, ठीक है। तो हम इन सिक्स कीवर्ड्स के साथ स्केचिंग प्रोसेस में जाएंगे और उसके बाद उसमें से एक स्केच को चूज़ करते हुए अपना logo Illustrator में डिज़ाइन करेंगे और उसके बाद मॉकअप्स क्रिएट करेंगे। See you in the next lesson. Thank you so much.